पत्नी या फिर नौकरानी, एक दर्द भरी कहानी। ये कहानी एक ऐसी औरत की है जिसे उसके परिवार और पति के घर में ही किसी नौकरानी की तरह जीवन व्यतीत करना पड़ता है, क्योंकि हमारे देश में यही कहानी हर दूसरी महिला की है। इसलिए एक बार इस कहानी को पूरा सुने। यह कहानी बहुत ही दर्द भरी है। आज पूरे पाँच साल बाद रजत अमेरिका से लौटा था। अमेरिका में एक ब्यूटी प्रोडक्ट बनाने वाली कंपनी के लिए रजत काम करता था। रजत अपने देश, अपने घर लौटकर काफ़ी खुश था। एयरपोर्ट पर उतरते ही रजत की नज़रें अपने परिवार वालों को खोजने लगी। जल्दी ही उसे अपने माँ बाप, भाई भाभी, बड़ी बहनें और खुद की तीन साल की बच्ची भी एयरपोर्ट पर खड़े नजर आई, लेकिन उसकी नज़रें अपने पत, अपनी पत्नी आंचल को खोज रही थी, जो सोचने लगा, ये आंचल मुझे मिलने आई क्यों नहीं आई, और ऊपर से उसने हमारी छोटी सी बच्ची को भी यहाँ भेज दिया। रजत एयरपोर्ट पर सबसे हंसी खुशी मिला। फिर उसने आंचल के बारे में पूछा तो उसकी दीदी बोल पड़ी, भाई वो घर पर ही है, तुम्हारे लिए खाना तैयार कर रही है। वह तो आज ही तुम्हारे आने की खुशी में काम करने लगी है, वरना वो कोई काम करती कहाँ है। रजत ने अपनी बेटी को प्यार से उठा लिया, लेकिन उसकी बेटी उसे देखकर रोने लगी। लाओ मुझे दे दो बच्ची को, वो तुम्हें काफ़ी दिनों बाद देख रही है ना, इसलिए पहचान नहीं पा रही होगी। कहते हुए दीदी ने बच्ची को अपने पास ले लिया। सभी टैक्सी में बैठकर अपने घर की तरफ रवाना हुई। रजत अपने परिवार से मिलकर खुश था, लेकिन ये बात कि आंचल उसे एयरपोर्ट पर मिलने नहीं आई, उसे काफ़ी परेशान कर रही थी। वो सोचने लगा, क्या खाना बनाना इतना ज़रूरी था, मुझसे मिलने से भी ज़्यादा, और वो भी तब जब मैं पाँच साल बाद वापस आया हूँ। इन्हीं ख्यालों में घर तक का आधा रास्ता बीत गया। अब उसकी बच्ची उसे देखकर रो नहीं रही थी, इसलिए रजत उसके साथ खेलने लगा। बाकी का आधा रास्ता भी ख़त्म हुआ और सब घर पहुंच गए। गाड़ी की आवाज़ सुन आंचल बालकनी में आकर खड़ी हो गई और रजत की तरफ देखने लगी। रजत भी जैसे ही गाड़ी से उतरा, उसने पहले दरवाजे की तरफ और बाद में बालकनी की तरफ नज़रें घुमाई, जैसे वह आंचल को ही देखना चाहता हो। रजत से नज़रें मिलते ही आंचल के चेहरे पर मुस्कान झलक पड़ी। रजत भी उसे देखकर हल्के से मुस्कुरा दिया।
सभी घर के अंदर गए। आंचल सबके लिए पानी लेकर आई और सभी को पानी देने के बाद फिर से किचन में चली गई चाय बनाने के लिए। थोड़ी देर तक सभी परिवार वालों से बातें करने के बाद रजत आंचल को बुलाने लगा। माँ ने उसे बीच में टोकते हुए कहा, रहने दो उसे किचन में, थोड़ा काम कर लेने दो, बाद में अपने आप आ जाएगी। तुम बैठो यहाँ मेरे पास, वैसे भी कहाँ ज़्यादा काम करती है वह। रजत यही बात दूसरी बार आंचल के बारे में सुन रहा था। अब उसने सोचा कि मेरे परिवार वाले मुझसे झूठ थोड़े बोलेंगे, हर दिन नहीं होता होगा उसको इतना काम, आज थोड़ा सा है करने देते हैं, बाद में उससे बात कर लूँगा। रजत अपने परिवार वालों से बातचीत में मगन हो गया। एक के बाद एक रिश्तेदार और पड़ोसी रजत को मिलने आते रहे और आंचल को किचन से बाहर निकलने का समय ही नहीं मिला। सभी के लिए चाय बनाना, नाश्ता बनाना, यही करते करते शाम हो गई। शाम को होते ही अकेली आंचल इस बड़े से परिवार का खाना बनाने में जुट गई। दो घंटे बाद सभी परिवार वाले खाना खाने के लिए डाइनिंग टेबल पर बैठे थे शिवा आंचल के। रजत चाहता था कि आंचल भी उसके साथ बैठकर खाना खाए, लेकिन फिर माँ ने कहा, अगर वह भी खाना खाने बैठ जाएगी तो सबको परोसेगा कौन। सभी के खाना खाने के बाद आंचल ने अकेले खाना खाया। रात को सोने के वक्त रजत और आंचल अच्छे से मिल पाए। रजत आंचल के साथ काफ़ी बातें करना चाहती थी, लेकिन वह उसके चेहरे पर थकान और नींद अच्छे से देख सकता, इसलिए उसने आंचल को परेशान न करने का फैसला किया और उसे सोने दिया। आंचल सोने ही वाली थी कि उसकी बेटी रोने लगी, तो आंचल तुरंत उठकर उसे दूध पिलाने के लिए चली गई। रजत कब सो गया उसे पता ही नहीं चला। जब सुबह बच्ची की रोने की आवाज़ आने लगी तो रजत उठा और आंचल को पुकारने लगा। जब आंचल पास नहीं दिखी तो उसने बच्ची को चुप कराया और फिर से सुला दिया। रजत बाद में आंचल को देखने लगा तो आंचल उसे फिर से किचन में मिली, जो सुबह सुबह ही जल्दी उठकर घर वालों के लिए चाय नाश्ते की तैयारी में लग गई थी। अब रजत सोचने लगा, माँ और दीदी तो कहती थी कि आंचल को ज़्यादा काम नहीं करती, लेकिन जो मैं देख रहा हूँ वो तो कुछ और ही है।
रजत अब सब समझ गया था, पर वो अपनी माँ को ऐसा नहीं बोल सकता था कि आंचल से ज़्यादा काम ना कराए। इसलिए अब उसने खुद ही आंचल की मदद करना शुरू कर दिया। रजत के हाथ बटाने से आंचल को थोड़ा अच्छा लगने लगा था। पहले जहाँ उसका चेहरा थकान से उतरा रहता था, अब उस पर थोड़ी थोड़ी चमक आने लगी थी। रजत ने कुछ दिनों में ही ये महसूस कर लिया था कि आंचल अब वो आंचल नहीं रही थी जिसे रजत शादी करके लाया था। वो तो कोई और ही थी जो तोते की तरह बोलती थी, और ये आंचल तो बिल्कुल चुप है, गुमसुम है। ऐसा लगता है जैसे किसी के दबाव में हो, किसी के डर की वजह से सहमी हुई हो। रजत आंचल को उसके काम में और ज़्यादा मदद करने लगा। रजत का ऐसा व्यवहार अब घर वालों को खटकने लगा। घर के सभी बड़ों और उसकी दीदी ने मिलकर रजत को समझाया, तुम अपनी बीवी की मदद करते हो, उससे हमें कोई ऐतराज़ नहीं, लेकिन तुम्हें भी एक हद तक ही ऐसा करना चाहिए। जब तक कोई तुम्हें ऐसा करता न देख रहा हो तब तक सब ठीक है, लेकिन जब कोई तुम्हें बीवी के होते हुए बर्तन धोते देख रहा हो तो अच्छा थोड़ा ही लगता है। और सोचो, आगे चलकर आंचल को तुम्हारे हेल्प की आदत पड़ गई तो तुम्हारा अपना काम में ध्यान लगना मुश्किल हो जाएगा। रजत हमेशा से ही अपने परिवार वालों की बातें मानता आया था। जिस तरह से सबने रजत को समझाया था, रजत भी उनकी बातों में आ गया। अब रजत आंचल की मदद करने से कतराता था। कभी कभार वह बच्ची के लिए दूध गर्म कर लिया करता, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। घर वालों ने रजत को विदेश जाने से मना कर दिया और कहा कि यहीं पर कुछ काम कर लो। रजत ने अब घर से ही ब्यूटी प्रोडक्ट ऑनलाइन बेचना शुरू कर दिया। उसका परिवार भी बढ़ गया। अब उसे दो बेटियां और एक बेटा था। दोनों बेटियां स्कूल जाने लगी थी, लेकिन बेटा अभी भी छोटा था। जितना रजत कमाता था उतना सबके लिए काफ़ी न था। काफ़ी सोच विचार करने के बाद रजत ने यह फैसला किया कि वह अब आंचल के साथ शहर में जाकर रहेगा, जहां पर आंचल भी काम कर पाएगी और वह घर से ही अपने ब्यूटी प्रोडक्ट बेचना शुरू रखेगा। इस तरह से वे अपने पैसों की तंगी को पूरा करेंगे। परिवार वालों ने भी रजत को इजाज़त दे दी थी। रजत चाहता था कि माँ भी उसके साथ रहे, लेकिन माँ को शहर में आना मंजूर न था। माँ बड़े भाई के साथ रहने लगी। शहर में अब आंचल नौकरी करती और रजत घर से ही ऑनलाइन अपने प्रोडक्ट बेचता। कई साल ऐसे ही बीत गए। आंचल घर का काम और बाद में बाहर का काम करके पहले से भी ज़्यादा थकी थकी रहने लगी।
परिवार वालों की रजत के दिमाग में डाली बातें अभी भी उस पर असर करती थी। वह यहाँ पर भी आंचल का हाथ न बटाया करता। रजत अब दिन रात अपने प्रोडक्ट बेचने में ही मसरूफ रहता। कभी कभी आंचल उससे कहती कि मुझे अच्छा नहीं महसूस हो रहा, मुझे डॉक्टर के पास ले चलो। वो हाँ कह देता, लेकिन अपने काम में इतना खो जाता कि कभी उसको डॉक्टर के पास ले ही नहीं जाता। आंचल तो बीमार थी, लेकिन एक बार रजत बहुत ज़्यादा बीमार हो गया। इतना बीमार हो गया कि उसे अस्पताल में भर्ती करवाना पड़ा। अस्पताल में रजत के पास सिर्फ आंचल थी और कोई नहीं। इतना बीमार होने के बाद भी उसके परिवार वाले सिर्फ उससे मिलकर वापस अपने घर चले गए थे। उसका सहारा बनने के लिए, उसकी तकलीफ बांटने के लिए कोई भी उसके साथ नहीं था। बिस्तर पर पड़े और शारीरिक तकलीफ से गुजर रहे रजत को अपनों का ऐसा व्यवहार बहुत तकलीफ दे रहा था। फिर वह सोचता कि उसने भी तो आंचल के साथ ज़िंदगी भर यही किया है। क्या वो आंचल का जीवन साथी सिर्फ नाम का ही था? जब साथ देने की बारी आती तो उसने दूसरों के बहकावे में आकर उससे किनारा कर लिया था। यहाँ तक कि आंचल के खुद अपने मुंह से कहने के बाद भी उसकी तकलीफ को वो नज़रअंदाज करता आया था। रजत को अब अपना दर्द आंचल के दर्द के आगे मामूली सा लगने लगा। उसके दर्द को न बांटकर उसने बहुत बड़ा गुनाह किया हो, ऐसा उसे लगने लगा। पश्चाताप के आंसू रजत की आंखों से बहने लगे। उसने अपनी सारी गलतियां और गुनाहों के लिए आंचल से माफ़ी मांगी। दोस्तों, जीवन साथी का मतलब होता है जीवन के हर उतार चढ़ाव में, जीवन के हर मोड़ में जो साथ दे। साथ होने और साथ देने में उतना ही फ़र्क होता है जितना सिर्फ वादा करने में और सचमुच वादा निभाने में होता है। दोस्तों, कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।